बहुत सारे लोगों का ऐसा समस्या है कि उनके परिवार में कुछ संपत्ति जो है, यानी बड़ा भाई के नाम से है, और उनको लगता है ये संपत्ति तो बड़ा भाई के नाम से है। अब बड़ा भाई के जो भी वंशज हैं वो उनको देना नहीं चाह रहे हैं। लेकिन जो नियम है वो नियम को समझना बेहद जरूरी है कि संपत्ति जो है अगर बड़ा भाई के नाम से है तो छोटा भाई को हक होगा या नहीं होगा। अगर आप उसको नहीं समझते हैं, आप कानून में चले गए तो फिर कोई फायदा नहीं। पहले आपको समझना चाहिए तभी कानून में जाइए, तो अपना टाइम आप वेस्ट करेंगे कि आपको सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि संपत्ति जो उनके पास है वो किस प्रकार से वो संपत्ति उनके पास है, तभी आप न्यायालय में जा सकते हैं। हाँ, अगर आप उसको स्पष्ट तरीके से समझ लिए कि कब आपको जाना चाहिए कब नहीं जाना चाहिए तो कोई दिक्कत नहीं होगा। देखें, संपत्ति जो है दो तरह का हम आपको बताते रहते हैं, हमेशा बोलते हैं कि संपत्ति दो ही प्रकार का होता है। होता है एक होता है कि हमको किसी से वो प्राप्त हो गया, और एक संपत्ति वो होता है कि हम खुद पैसा कमाए और खुद खरीदे। अब अगर कोई चीज आप अपने कमाई से खरीदे हैं तो उसका उस संपत्ति पे दूसरा का किसी का अधिकार कैसे हो सकता है। मान लेते हैं कि अगर कोई भी अगर छोटा सा एक घर ही आप अपने कमाई से खरीद लिए तो इस पे किसी का अधिकार नहीं हो सकता, ना आपके पिता का अधिकार होगा, ना आपके बेटे का अधिकार होगा, ना आपकी पत्नी का अधिकार होगा, पत्नी का भी अधिकार नहीं होगा। तो इसीलिए कि ये जो है आप खुद कमाई किए, आप खुद, हाँ दूसरी चीज है कि आप जो खरीद रहे हैं, खरीदने का जो आप पैसा जो पेमेंट कर रहे हैं वो आप शो कर रहे हैं कि आप कर रहे हैं, तो उस पर किसी का अधिकार नहीं बनता, कोई ऐसा नहीं कर सकता। आप अपने कमाई से, आपका मान लेते हैं सर्विस होगा या आप जैसे भी कमाए, बिजनेस करके कमाए, अपने नाम से संपत्ति खरीद लिए, उस केस में कोई अगर चाहेगा भी, पिता का भी अधिकार नहीं होगा वहां पे, वहां पे। लेकिन समस्या कहां उत्पन्न हुआ उसको समझने का प्रयास करेंगे। देखिए, समस्या यहां उत्पन्न है कि बहुत ऐसे परिवार में जो पूर्वज से प्राप्त संपत्ति है, जिसको खतियानी बोल सकते हैं, खतियान है, ठीक है, कुछ खरीदा संपत्ति भी है, खरीदा गया भी संपत्ति है, तो खतियान अक्सर जो है दादा के नाम से है, ठीक है, या, या इस केस में दादा के नाम से है। अब वो संपत्ति ठीक है, दादा के नाम पर ही जो संपत्ति था वो पिता के नाम जो हुआ। अब किसी कारणवश आगे जो है अगर मान लेते हैं कि बड़ा भाई के नाम से वो सर्वे हो जाता है। सर्वे कहने का मतलब सरकार के द्वारा सर्वे कराया जाता है दोबारा, और उसके बाद फिर से खतियान बनाया जाता है, फिर से उसका नया मैप जो है नक्शा बनाया जाता है, तो ये सारा कुछ तैयार किया जाता है। तो अगर बड़ा भाई के नाम से हो गया, उसमें छोटा भाई हो सकते हैं, हो सकता है उसमें छोटा होगा, काफी छोटा होगा, नाम नहीं चढ़ा, या उसका अन्य कारण भी हो सकता है।
तो अगर बड़ा भाई का नाम हो गया तो क्या छोटा इस इस जो वंशावली है उसमें ये छोटा भाई भी तो जन्म लिया तो उसका भी तो हक होगा। इसलिए कि संपत्ति कौन सा है? खतियानी संपत्ति है, पूर्वज से प्राप्त संपत्ति है। तो बड़ा भाई के नाम हो गया तो इसका मतलब थोड़ी है कि बड़ा भाई के बच्चे का सिर्फ अधिकार होगा और किसी का अधिकार ही नहीं होगा, तो ऐसा नहीं होता है। कानून में यह देखा जाता है कि संपत्ति कहां से उनको प्राप्त हुआ। बड़ा भाई क्या खुद के कमाई से संपत्ति वो अपने नाम से करा लिए हैं? अगर खुद के कमाई से वो संपत्ति अपने नाम से नहीं कराए हैं तो छोटा का अधिकार होगा वहां पे। तो उस केस में अगर छोटा भाई, भाई जो है, मान लेते हैं कि बड़ा भाई का वंशज या बड़ा भाई हिस्सा नहीं देना चाहता है छोटा को, बोलेंगे नहीं इसमें तुम्हारा तो नाम ही नहीं है तो कहां से तुमको हिस्सा दिया जाएगा। या बड़ा भाई का जो वंशज है वो बोलेगा नहीं इसमें तो मेरे पिता का नाम है, उसमें हम संपत्ति, स्वाभाविक है जिसके नाम से संपत्ति है कागजात भी उसी के नाम से संपत्ति है, कागजात भी उसी के नाम से बनेगा। जो एक तरह से लैंड का टैक्स है यानी जो रसीद है उसका, है ना, वो भी उसी के नाम से कटेगा। अगर वो बेचने का अगर हकदार है तो वो भी वही है कि जिसका नाम ही नहीं है वो संपत्ति कैसे बेचेगा। तो यहाँ पे छोटा भाई के लिए ऑप्शन है वो है टाइटल सूट का। मतलब कि टाइटल सूट मतलब यहाँ पे ये हुआ कि इसमें ये भी उस संपत्ति का मालिक है, लेकिन किसी कारणवश जो है त्रुटि हो गया, इनका नाम नहीं आया, उसका सुधार प्रक्रिया हुआ। मतलब ये दावा करता उस संपत्ति पे इसके हम भी हकदार हैं। और स्वाभाविक है कि संपत्ति जब पूर्वज से प्राप्त हुआ है तो छोटा भी हकदार होगा ही। अब जैसे आप देख रहे हैं ये जो सारा प्लॉट है, मान लेते हैं ये खतियानी संपत्ति है। अब ये अगर बड़ा भाई के नाम से दर्ज है तो बड़ा भाई का जो बेटा होगा, बड़ा भाई का जो बेटा होगा ये उसके नाम से फिर हो जाएगा। तो छोटा भाई और उसके बेटे के नाम से ये संपत्ति ही नहीं होगा। मान लेते हैं बड़ा भाई, लेकिन फिर भी उसके नाम से वो संपत्ति हो जाना चाहिए कि जब तक उसके नाम से नहीं होगा तब तक वो बेचने का हकदार नहीं है। मान लेते हैं बड़ा भाई का एक बेटा सारा संपत्ति को बेच दे या उनके वंशज जो है उस संपत्ति को बेच दे, तो छोटा भाई का तो शेयर चला गया। लेकिन ऐसा नहीं है, बड़ा भाई के अगर नाम से संपत्ति है और वो संपत्ति उनको पूर्वज से मिला हुआ है, पूर्वज से प्राप्त संपत्ति है, तो उसमें उस केस में छोटा भाई को भी जो है हक होगा। वो कानूनी तरीके से न्यायालय में जाके टाइटल सूट करने के बाद वो हक, अपना जो हक है वो उसको वापस पा सकते हैं, उसको कोई रोकने वाला नहीं है। ठीक है, तो ये चीज। अब एक सवाल ये भी होता है कि अगर संपत्ति जो है वो खतियान वाला नहीं है, खरीदा हुआ है, रजिस्ट्री किया हुआ है, तो उस केस में क्या होगा, ये भी समझना बेहद जरूरी है। देखिए, संपत्ति जब खरीदा जाता है किसी भी व्यक्ति के द्वारा, आज आप संपत्ति खरीदते हैं कोई भी, तो उस तो उसमें सबसे बड़ा जो मेन होता है वो होता है आपका कमाई, इनकम, है ना। ये समझिए आपके पास जो पैसा है वो आप कहां से दे रहे हैं। आज आप कुछ भी खरीदेंगे ना, तो जब गवर्नमेंट का जो इनकम टैक्स है उसको जब क्रॉस कर जाएंगे, देखिए उसके अगर लिमिट में आप कर रहे हैं तो उतना दिक्कत लोगों को नहीं होता, उतना अगर उसके लिमिट में आप कमाई भी कर रहे हैं ना तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप उसको बाउंड्री को क्रॉस कर जाते हैं उसके बाद आपको फिर टैक्स भी देना होता है सरकार को, आपका अकाउंट का ट्रांजैक्शन होगा, बार बार आप गलत करेंगे तो कभी आपको इनकम टैक्स का नोटिस भी देखने को मिलेगा। तो पैसा जो आपका है कि जब आप संपत्ति को खरीद रहे हैं तो ये दिखाना होता है, जब भी आप कुछ खरीदते हैं तो दिखाना होता है कि पैसा जो आप दे रहे हैं किस आधार पे दे रहे हैं, कैसे दे रहे हैं, क्या आपका इनकम है, आप कैसे दे रहे हैं, तो आपको वो तो वहां मेंशन करना होगा। तो वो भी दस्तावेज पर जो है वो दर्ज किया जाता है, खरीदा तो वो वहां पे दर्ज करना होता है। अब अगर होता है कि पिता के द्वारा कोई संपत्ति बड़ा बेटा के नाम से ले लिया जाए, स्वाभाविक है, खुद हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं, पिता ने बड़ा बेटा के नाम से ही संपत्ति को खरीद लिया, लेकिन खरीदा कौन? पिता। उस संपत्ति का हकदार छोटा बेटा होगा या नहीं होगा, वो चीज समझना बेहद जरूरी है। देखिए, जब ये जमीन संपत्ति रजिस्ट्री लिया गया, मतलब खरीदा गया, अब यहां पे जो है वो एक एक्चुअल में क्या होगा कि ये छोटा भाई है, बड़ा भाई जिस समय इस संपत्ति खरीदा गया उस समय इसका कोई भी कमाई का स्रोत नहीं था, ठीक है, कोई भी कमाई का जो है स्रोत नहीं है। अब एक तरह से अगर देखा जाए तो पिता ने जो संपत्ति खरीदा, ठीक है, वो संपत्ति उनका सेल्फ एक्वायर property होगा, होगा कि नहीं होगा? ये property होगा सेल्फ एक्वायर property, ये property होगा सेल्फ एक्वायर property. इसलिए कि सेल्फ एक्वायर property में पिता अगर चाहे वो स्वतंत्र हैं किसी बड़े को देना या छोटे को देना, तो वो पिता के द्वारा कमाई से, हाँ ठीक है, पिता ने किसी संपत्ति को बेच के खरीदा या किस जैसे भी खरीदा, लेकिन एक और है बात कि अगर परिवार में किसी भी प्रकार का बंटवारा नहीं है और अगर आप बंटवारे के लिए और बड़ा भाई ही घर का मुखिया है पिता के बाद, और वो संपत्ति बड़ा भाई के नाम से दर्ज है और एक तरह से लीगल तरीके से आज तक कोई बंटवारा नहीं हुआ है, उस केस में छोटा भाई उसमें हिस्सा निकाल सकता है। माने छोटा भाई ये दावा कर सकता है कि बड़ा भाई घर के मुखिया होने के कारण जो है पैतृक संपत्ति से अपने संपत्ति को उन्होंने खरीदा, ज्वाइंट में खरीदा लेकिन अपने नाम से खरीद लिया। ज्वाइंट कमाई जो है उनका जो इनकम का स्रोत है, एक तरह से एग्रीकल्चर है या अन्य कोई इनकम है, बिजनेस है, लेकिन वो ज्वाइंट है, उसका कोई भी किसी भी प्रकार का बंटवारा नहीं हुआ है। तो अगर ये संपत्ति आप देख रहे हैं इसको ज्वाइंट में खरीदा गया है और छोटा भाई ये दावा करे कि इसमें उस समय ज्वाइंट में अपने नाम से उन्होंने ले लिया, ठीक है, हो सकते हैं कि मान लेते हैं ये छोटे होंगे, तो या जो भी कारण रहा होगा, तो यहाँ पे उस केस में छोटा भाई अगर कोर्ट में दावा करे इस बात का, तो उसको ये चीज जो है यहाँ पर जीत होने की उम्मीद बिल्कुल बनती है। लेकिन ये तभी संभव है कि आप न्यायालय में जाएंगे और इस बात का दावा करेंगे कि ज्वाइंट में खरीदा हुआ संपत्ति है जो बड़ा भाई ने खरीदा, बड़े भाई घर के मुखिया होते हैं। देखिए छोटा भाई के नाम से संपत्ति रहता तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई बड़ा भाई उस पर दावा नहीं कर सकता, लेकिन अगर बड़ा भाई के नाम से है तो वो दावा किया जा सकता है। अब अक्सर देखते होंगे कि फैमिली में जब परिवार के लोग होते हैं ना और ज्वाइंट में रहते हैं तो वो संपत्ति में रहते हैं तो वो संपत्ति या बिजनेस करते हैं या कैसे भी खरीदते हैं या कुछ भी खरीदते हैं तो वो अपने पत्नी के नाम से खरीदते हैं। तो उसका एक बड़ा रीजन ये भी होता है कि बड़ा भाई के नाम से अगर संपत्ति है तो छोटा भाई हो सकता है कि फ्यूचर में दावा करे उस संपत्ति पे, इसलिए कि ये ज्वाइंट के कमाई से खरीदा हुआ है। तो अगर ऐसा है तो आप हक ले सकते हैं कोर्ट में, लेकिन आपको इसके लिए कोर्ट का सहारा लेना पड़ेगा। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते।